गुड मॉर्निंग, वेलकम, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों आज मैं फिर से Cochin Shipyard के बारे में बात करने वाला हूं और इसमें कुछ ऑफिसरी अधिकारियों की भर्ती निकली हुई है और इसमें आपको बस इंटरव्यू दीजिएगा और नौकरी प्राप्त कर सकते हैं। तो दोस्तों आपको आवेदन करने के लिए सत्रह तारीख अंतिम तारीख है, सत्रह तारीख से पहले आवेदन कर सकते हैं और इसमें नौकरी प्राप्त कर सकते हैं। और अभी तक आपने इसमें आवेदन नहीं किया तो एक बार देख लीजिए और आवेदन कीजिएगा, शायद हो सके कि आपके ये काम आ सकती है। तो दोस्तों इसमें आप लोगों के लिए मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल जो भी आपकी ट्रेडें हैं उस ट्रेडों के अनुसार इसमें आवेदन हो रहा है। और वही सेम कंडीशन है जैसे गोवा शिफ्ट यार्ड में निकली थी वैकेंसी, उसी से रिलेटिव ये वैकेंसी है। पर आप लोगों को ध्यान रखना होगा कि अगर आप इसमें आवेदन करते हैं तो आपको कुछ चीज़ें हैं, उन चीज़ों के अकॉर्डिंग आप इसमें आवेदन करें और उनके उन बातों के अकॉर्डिंग आप इसमें नौकरी प्राप्त कर सकते हैं। सबसे बड़ी बात यह है कि क्योंकि ये सीधी भर्ती है तो सीधी भर्ती के अनुसार इसमें कुछ अधिकारी पदों की वैकेंसियाँ हैं, वैकेंसियाँ हैं तो कुछ पदों के अनुसार आपके जो ब्रांच हैं या फिर आपके जो क्वालिफिकेशन है उसके अनुसार आप इसमें नौकरी प्राप्त करेंगे। तो चलिए दोस्तों शुरुआत करते हैं आज की इस वैकेंसी को लेके। इससे पहले आप सभी को बता दें, अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं तो अभी ही हमारे Vacancy Era Education को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को ऑन करें ताकि आने वाला लेटेस्ट नोटिफिकेशन सबसे पहले आप प्राप्त कर सकते हैं। जैसे कि दोस्तों आपको हमेशा हर हर रोज़ एक न्यू भर्ती के बारे में अपडेट किया जाता है, तो इसी दौरान आज मैं एक और न्यू भर्ती के बारे में आपको अपडेट कर रहा हूँ जिसका नाम है Cochin Shipyard, जिसके बारे में आप अच्छे से जानते होंगे, अगर नहीं जानते तो एक बार देख लीजिए। तो दोस्तों आपने नाम सुना होगा वैकेंसी एरा। तो दोस्तों मैंने थोड़ा सा इसके बारे में अपडेट तैयार की है जो आपको आसानी से समझ में आ जाएगी और आप अच्छे से इसमें आवेदन कर पाएंगे। तो दोस्तों सबसे पहले इसमें कंडीशन ये होगी, अगर आप इसमें आवेदन करते हैं तो ऑनलाइन आवेदन करना होगा। आवेदन करने के लिए इस वैकेंसी का लिंक मैं आपको नीचे दूंगा, ऑफिशियली वेबसाइट का लिंक आपको नीचे प्रोवाइड करवा दिया जाएगा, जिसमें आप आसानी से और आराम से आवेदन कर पाएंगे। तो चलिए दोस्तों शुरुआत करते हैं। Welcome vacancy era education में आप सभी का फिर से स्वागत है। Cochin Shipyard के बारे में आप अच्छे से जानते होंगे, नौकरी की अधिसूचना जारी हो चुकी है, ये हो चुकी है, यानी कि ऐसा कह सकते हैं कि इसका नोटिफिकेशन जारी हुआ है। ये वरिष्ठ अधिकारी हैं और परियोजना अधिनियम पदों के लिए आवेदन हो रहे हैं, आमंत्रित किए गए हैं। वरिष्ठ अधिकारियों के पदों की वैकेंसी जारी हुई है।
पदों की संख्या कम है, लेकिन एकदम सीधी भर्ती है। सत्रह मार्च से पहले आप सभी को वॉक इन इंटरव्यू में भाग ले सकते हैं। भारत सरकार की प्रतिष्ठित परमी मिनी रत्न कंपनी Cochin Shipyard Limited, जिसने अनुभव और वरिष्ठ अधिकारियों की पदों के लिए भर्ती के लिए वॉक ऑन इंटरव्यू के आमंत्रित किए गए हैं। C S L A N shift unit के अकॉर्डिंग एयरपोर्ट जो ब्लेयर एंड इन विषयों पे आधारित महत्वपूर्ण जो जारी किया गया है नोटिफिकेशन, उन पोस्टों पे आप आवेदन करेंगे। जैसे कि हम बात करें इसकी, एक बार फिर से रिपीट करें तो हम महत्वपूर्ण तिथि की फिर से बात करें तो सत्रह मार्च आपको इसकी जो आवेदन है या फिर इंटरव्यू है वो देना होगा। इंटरव्यू देने के लिए आपको सिर्फ अपना रजिस्ट्रेशन ही करना होगा और रजिस्ट्रेशन करने के बाद आप सत्रह मार्च से पहले या फिर सत्रह मार्च को जाके इंटरव्यू दे सकते हैं। जैसे क्रोचे शिफ्ट या वरिष्ठ अधिकारियों के रिक्त पदों की बात करें, मैकेनिकल की पोस्टें हैं तीन, इलेक्ट्रिकल दो, जो आपकी पोस्ट इंस्टीट्यूट में जो पोस्ट ट्रेड है उसमें एक है, सिविल ब्रांच वालों की एक है, सुरक्षा कर्मचारियों की एक है। तो दोस्तों इन पोस्टों के अनुसार ही आपकी क्वालिफिकेशन निर्धारित की गई है। जैसे कि हम बात करें इसमें सुरक्षा अधिकारियों की पोस्टें अलग है, सिविल अधिकारियों की ब्रांच अलग है, तो सबकी ब्रांच के अनुसार भी इसमें क्वालिफिकेशन निर्धारित किया। वरिष्ठ परियोजना अधिनियम नौकरी के लिए पात्र जो मापदंड दिए गए हैं उसमें शिक्षक योग्यता की बात करें तो जिसमें मैकेनिकल के लिए आप आवेदन करते हैं तो इंजीनियरिंग डिग्री होना चाहिए, इलेक्ट्रिकल के आवेदन करते हैं तो डिग्री डिप्लोमा होना चाहिए, इंस्ट्रूमेंट के लिए डिग्री डिप्लोमा होना चाहिए, सिविल ब्रांच के लिए डिग्री डिप्लोमा या यूनिवर्सिटी से किसी प्रकार का आपके पास सर्टिफिकेट होना चाहिए। सुरक्षा कर्म की बात करें इंजीनियरिंग से ये भी सेम वही कंडीशन है। और इसी दौरान इसी दौरान हम नेक्स्ट बात करें इसमें सुरक्षा कर्म कर्मचारियों के अंदर अलग से विद्यार्थी जो जिनके पास बीए बीकॉम है, बीएससी वगैरह है, वो भी आप आवेदन कर सकते हैं। ध्यान रखिएगा इसमें मैथमेटिक वाले बीएससी, भौतिकी ही विज्ञान जो फिजिक्स केमिस्ट्री वगैरह है वो सब्जेक्ट है, उनके अनुसार आप इसमें आवेदन आवेदन करने के लिए सत्रह मार्च अंतिम तारीख है और वॉक ऑन इंटरव्यू से पहले आप भाग ले सकते हैं। व्यक्तियों के सुरक्षित और सलाह दी जाएगी कि आवेदन पत्र जमा कराने से पहले पदों के लिए रिक्त अधिसूचना और इसके आवश्यक पूरी जानकारी लें, फिर उसके बाद आप इसमें आवेदन करें। तो दोस्तों ये है इसका विवरण। अगर आप इसमें आवेदन करना चाहते हैं और आप इसमें नौकरी प्राप्त करना चाहते हैं तो दोस्तों आज ही अभी ही इसमें आवेदन कीजिएगा और देखिएगा आखिरकार ये किससे रिलेटिव वैकेंसी है, कैसी वैकेंसी है, वो आप इसमें आवेदन कर लीजिएगा। तो दोस्तों ये है इसका विवरण। अगर आपको ये अच्छा लगा तो प्लीज़ आप हमारे चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। Thank you दोस्तों, जय हिंद दोस्तों।